Hello friends, class 9th. I was teaching, teaching you the French Revolutions. किस तरह से वुमेन्स ने स्ट्रगल किया। इस video five of the chapter. Womens ने अपने अधिकारों के लिए सफरेजी मूवमेंट चलाया था। इक्वल वेजेस नहीं दी जाती थी उनको। लंबे समय तक 200 ईयर से भी ज़्यादा समय तक संसार की महिलाओं ने अपने अधिकारों के लिए लड़ा। और फाइनली 1946 में फ्रांस ने वुमेन्स को वोट देने का राइट दिया। मोस्ट रिवॉल्यूशनरी अगर हम देखें क्रांतिकारी जो सोशल रिफॉर्म्स थे जैकोबिन्स के रिजाइम्स, एवोल्यूशन ऑफ स्लेवरी, गुलामी थी उसको रोक लगा दी गई इन द फ्रेंच कॉलोनीज में। Colonies in the Caribbean, Martinique and Guadeloupe and Saint Domingo were the important suppliers थे वो कमोडिटीज वस्तुओं के, जैसे कि टोबैको है, इंडिगो है, शुगर है और कॉफ़ी है। इन ये इम्पोर्टेंट कमोडिटीज हैं, इनके सप्लायर्स थे। But the reluctance of Europe, लेकिन जो यूरोप के इच्छुक लोग थे टू गो, वो जाना चाहते थे work in distance unfamiliar land, बहुत दूर अनजान जगह पर दूर जाना, दूर जाने के शौकीन थे वो। तो क्यों थे? Main a shortage of labour, क्योंकि वहाँ पर जो प्लांटेशन, जो प्लांटेशन की जाती थी वहाँ पर लेबरों की कमी होती थी, तो इसलिए बहुत सारे जो ऐसे लोग होते थे। अगर हम बात करें This was made by triangular slave trade between Europe, Africa and America. एक ट्रायंगुलर सेफ बन गया था कि अफ्रीका से बहुत सारे जो स्लेव ट्रेड थे जिसमें गुलाम बना के उन्हें इन देशों में यूरोप और अमेरिका में भेजा जाता था। The slave trade began in seventeen century में स्लेव ट्रेड शुरू हुआ था। And merchant sailed from the ports of Bordeaux और नैंटीज। जो मर्चेंट व्यापारी थे sailed from the ports of Bordeaux और नैंटीज से आते थे अफ्रीकन कोस्ट में। When they bought slaves from, और वो इन स्लेव्स को, इन दासों को लोकल चिफ्टेन से खरीदते थे। And Branded and shackled slave were packed tightly into ships. इनको अच्छी तरह से ब्रांडेड तरीके से सैकल करके स्लेव्स वर पैक्ड किए जाते थे and tightly into ship. Ship में इनको टाइटली पैक किए जाते थे for the three months long voyage, क्योंकि तीन महीने की लंबी समुद्री यात्रा होती थी। Across the Atlantic to the Caribbean. There were two, there they were sold to plantations owner. और इन मर्चेंट के द्वारा जब स्लेव्स को बेच दिया जाता था, यहाँ से यूरोप से अफ्रीका से खरीदने के बाद ये लोग जब लंबी यात्रा से इन दासों को खरीद के लाते थे और वहाँ बेच देते थे। They were sold to plantation owner, क्योंकि प्लांटेशन ओनर्स को प्लांटेशंस के लिए स्लेव की आवश्यकता होती थी। द एक्सप्लोटेशन ऑफ स्लेव, अब यहाँ पे जो दास आया करते थे, यहाँ पर इन दासों का बहुत ज़्यादा शोषण होता था और made it possible to meet the growing demand. और जिस तरह से जो स्लेव थे, स्लेव लेबर थे, इनका शोषण इस वजह से भी ज़्यादा हुआ क्योंकि यूरोपियन बाजार में कहें शुगर, कॉफ़ी और इंडिगो जो ये इम्पोर्टेंट फसलें थी, इन तीन इम्पोर्टेंट फसल कमोडिटीज की जो डिमांड थी यूरोप के बाजार में बहुत ज़्यादा थी। तो इन तीन चीज़ों के प्लांट ग्रोइंग के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में लेबर की आवश्यकता थी, स्लेव लेबर की। जब स्लेव लेबर की डिमांड ज़्यादा बढ़ गई तो उनका शोषण करना शुरू कर दिया गया। जो पोर्ट्स थे, cities like Bordeaux and the Nantes over their economic prosperity. इस तरह से इनकी जो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी थी to the flourishing slave trade throughout the eighteen century. अगर हम एटीन सेंचुरी की बात करें, there was a little criticism of the slavery. थोड़ी बहुत जो स्लेवरी थी उसकी आलोचना की गई फ्रांस में। नेशनल असेंबली की बात करें, जो नेशनल असेंबली थी पार्लियामेंट वहाँ की, हेल्ड अ लॉन्ग डिबेट, एक लंबी वार्ता हुई about the whether the rights of man should be extended. जो राइट्स हैं मैन के, क्या उन्हें एक्सटेंड किया जाना चाहिए बढ़ाया जाना चाहिए? क्या फ्रांस में सभी व्यक्तियों के अधिकार बढ़ाए जाने चाहिए जो फ्रांस की प्रजा थी including the colony it did not pass any laws लेकिन वहाँ पर ऐसा कोई लॉ पास नहीं किया गया फियरिंग क्योंकि वो डरते थे अपोजिंग फ्रॉम द बिजनेसमैन उन कारोबारियों से डरते थे जिनकी इनकम बेसिकली स्लेव ट्रेड से ही आती थी। यानी कि ये दासों का व्यापार करते थे। अफ्रीका कंट्री से दासों को लाके यूरोप के अन्य देशों में बेचने का काम किया जाता था, फ्रांस के कई कारोबारियों के द्वारा। तो इसीलिए फ्रांस में इस बात का भी डर था कि अगर वो कोई ऐसा लॉ बनाते हैं जिसमें सभी नागरिकों को अगर समान अधिकार दिए जाए तो उनके व्यापार पर इसका असर दिखता। Finally, the convention which is 1794 legislated to free all the slaves the French overseas possessions, the however turned out to be the short-term measures 10 year later. तो जो फ्रांस ओवरसीज जो फ्रांस यात्रा थी possession this however turn out to be short term measure के लिए जो टेन ईयर लेटर दस साल के बाद नेपोलियन री इंट्रोड्यूस स्लेवरी जब नेपोलियन फ्रांस का राजा बना तो उसने क्या किया? इस स्लेवरी को, इस दास्ता जो थी, गुलामी जो थी, इसको नए तरीके से रीइंट्रोड्यूस किया। अब क्या, किस तरीके से रीइंट्रोड्यूस किया उसने? जो प्लांटेशन ओनर थे, बागानों के जो मालिक थे अंडरस्टूड their freedom वो अपनी फ्रीडम को समझते थे as including the rights be and enslave African Negroes वो अफ्रीकन निग्रोज को स्लेव बनाते थे in pursuit of their economic interest अपने आर्थिक रुचि के लिए स्लेवरी वाज फाइनली एबोलाइज और फाइनली जो स्लेवरी थी एबोलाइज की गई, रोक लगा दी गई स्लेवरी में इन फ्रेंच कॉलोनीज में। फ्रेंच कॉलोनी में आखिरकार स्लेवरी पर रोक लगा दी गई 1848 में। वरना जो अफ्रीका से इन स्लेव को, दासों को फ्रांस या अन्य यूरोपियन देशों में भेजा जा रहा था और जिस तरीके से डिमांड बढ़ती जा रही थी इन स्लेव लोगों की, इनका बहुत ज़्यादा शोषण होता था, इनको मारा पीटा जाता था।
इनसे ओवरवर्क कराया जाता था, इनको वेजेस बहुत कम दिया जाता था और इनको अपनी फैमिली से मिलने भी नहीं दिया जाता था, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट बेसिस पर इंडेंटर्ड लेबर के रूप में बहुत ज़्यादा संख्या में, न केवल अफ्रीका से बल्कि भारत से भी बहुत सारे लोगों को यूरोपियन देशों में भेजा गया। और जैसा कि बताया कि जैसे टी है, कॉफ़ी है, इंडिगो है, कॉटन है, इनकी जब यूरोपियन मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी तो ट्रेडर्स ने ज़्यादा मात्रा में जो दास थे, इन दासों को खरीदना शुरू कर दिया, क्योंकि उस टाइम की बात में दासों को खरीदा जाता था और दासों को बेचने के लिए इनको बहुत अच्छे कपड़े पहना दिए जाते थे और इन दासों को नाम से नहीं बुलाया जाता था, इनको एक नंबर दिया जाता था। रिवॉल्यूशंस की बात करें अगर हम एवरीडे लाइफ में, हमारे आज के जीवन में अगर हम रिवॉल्यूशन को देखें, can politics change the cloth people wear? क्या जो पॉलिटिक्स है चेंज कर सकती है क्लोथ को पीपल के जो लोग पहनते हैं? Wear the language we they speak, और वो भाषा जो वो बोलते हैं, वो बुक जो वो पढ़ते हैं। The year following 1789 in France saw many such changes. France ने ऐसे कई सारे बदलाव देखे जो पुरुष, महिला और बच्चों के जीवन में देखे जा सकते थे। The revolutionary government took it upon themselves, और जो क्रांतिकारी सरकार थी उसने अपने आप को कैसे देखा? Took upon themselves pass law that would translate the ideals of liberty. जो क्या करेंगे, इस आज़ादी के आ, को ट्रांसलेट करेंगे और लिबर्टी और इक्वल समानता और स्वतंत्रता को इनटू एवरीडे प्रैक्टिस। One important law अगर हम बात करें that come into effect soon after the storming of the Bastille. Bastille में जो स्टॉर्म आया, तूफान आया समर में 1789 में, वो तभी उसके बाद एक लॉ बना दिया गया था, वह एबोलिशन ऑफ सेंसरशिप। जो सेंसरशिप थी यानी कि किसी भी भाषा में जो न्यूज़ थी उसको छापना अलाउड नहीं था गवर्नमेंट के अगेंस्ट। ओल्ड रेजाइम जो था, पुराना जो राजतंत्र था, वो ऑल रिटर्न मटेरियल्स, उसमें जो सभी रिटर्न मटेरियल्स थे, कल्चरल एक्टिविटीज थी, जैसे बुक्स में, न्यूज़पेपर में या प्ले नाटकों में, कुड बी पब्लिश, वो पब्लिश की जा सकती थी, छापा जा सकता था, और perform one only after they had been approve by the censor of king. केवल राजा की रजामंदी के बाद। राजा अगर किसी मैटर पर अप्रूवल देता था, उसके बाद ही कोई न्यूज़ न्यूज़पेपर में या बुक्स में या मैगजीन में छपती थी। राजा ने सेंसरशिप लगाई थी। Now they declaration the rights of man. अब जल्दी ही एक राइट्स बनाए गए जिसमें पुरुष और नागरिकों के अधिकारों को घोषित किया गया, जिसमें प्रोक्लेम किया गया फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी कि बोलने की आज़ादी, अभिव्यक्ति करने की आज़ादी एक नेचुरल राइट था, एक सबका प्राकृतिक अधिकार था। न्यूज़पेपर्स जो थे, पम्पलेट थे, बुक्स थी एंड प्रिंटेड पिक्चर्स जो थे, flooded the town of France. France के शहरों में इन भारी मात्रा में अखबारों की, बुकों की, पम्पलेटों की और तस्वीरों की बाढ़ जैसी आ गई थी। From where they travel rapidly into countryside, और यहाँ से ट्रेवल करते हुए गाँव में पहुँच गई। They all described and discuss the events, उन सभी लोगों ने इन घटनाओं को डिस्क्राइब किया। And change taking place in France. Freedom of the press, जो फ्रीडम ऑफ प्रेस थी, प्रेस की स्वतंत्रता, also mean that opposing view of event could be express. जो कोई भी घटना होती थी उसके विरोध में, उसके विरोध में हम उसको एक्सप्रेस किया जा सकता था। इवेंट को एक्सप्रेस, घटना को वर्णित किया जा सकता था। Sides और to convince the others of its position through the medium of print. Play जो थे, नाटक थे, गीत थे, फेस्टिव प्रोसेशंस थे, attract large number of people. इससे लार्ज नंबर ऑफ पीपल को क्या किया गया, अट्रैक्ट किया गया। दिस वाज वन वे, ये एक तरीका था, could grasp and identify with idea, जिससे हम दूसरे को ग्रैस्प कर सकें, आइडेंटिफाई कर सकें विद आइडिया, लिबर्टी और जस्टिस से। और जो पॉलिटिकल फिलोसफर थे, दार्शनिक जो थे राजनीतिक, wrote about the length in text with only handful of education, जिसे केवल मुट्ठी भर शिक्षित जो लोग थे वही पढ़ते थे। यहाँ पर एक पेट्रोटिक फैट रिड्यूसिंग प्रेस दिखा रखा है। एनोनिमस प्रिंट 1719 में पब्लिश हुआ था। जो पेट्रोटिक है, देशभक्त, फैट मोटे दिखाए गए हैं, रिड्यूसिंग प्रेस को रिड्यूस कर रहे हैं। तो किस तरीके से इसका जो कंक्लूजन निकलता है, इन 1804 में याद रखिएगा नेपोलियन बोनापार्टे ने अपने आप को फ्रांस का शासक डिक्लेयर किया। वो जो चाहता था, एम्बिशियस था वो काफ़ी, वो यूरोप के और देशों में भी और टेरिटरीज को भी जीतना चाहता था। कंकर, कंकर कहते हैं जीतना, विजेता बनना चाहता था नेबरिंग यूरोपियन कंट्री का। Dispossessing and dynastic and creating kingdoms where he place member of his family. Napoleon saw his role, Napoleon ने अपना जो रोल देखा as a moderniser of Europe, Europe के मॉडर्नाइजर के रूप में। ही इंट्रोड्यूस मैनी लॉज, उसने कई सारे नए लॉज बनाए देश के लिए, such the protection of private property, यानी कि एक व्यक्ति को कितनी भी प्राइवेट प्रॉपर्टी ओन करने का अधिकार था। And uniform system of weight, जो पूरी दुनिया में माप और तोल, वेट कहते हैं, भार और तोलने की जो प्रणाली है अलग-अलग होती है। जैसे एक देश में किसी वस्तु को अगर हम तोलें और उसको फिर नापें तो वो अलग उसमें पैसा मिलेगा, वही उसी वस्तु को दूसरे देश में तोलें तो वहाँ पर अलग पैसा मिलेगा। तो क्योंकि हर देश की करेंसी भी अलग-अलग होती है, तो हर दुनिया, दुनिया के हर देशों की जो माप तोल है अलग होती है। लेकिन इसी ने फ्रांस ने ही, नेपोलियन के द्वारा ही weight and measure provide by the decimal system, decimal system भी फ्रांस की ही देन है। इनिशियली शुरुआत के दिनों में जो बहुत सारे लोगों ने नेपोलियन, नेपोलियन को कैसे देखा, एज ए लिबरेटर के रूप में देखा, who would bring freedom for the people, जो लोगों को क्या देगा, आज़ादी देगा, लोगों के लिए आज़ादी मिलेगी। But soon the Napoleonic army came to be view, लेकिन बहुत जल्दी ही जो नेपोलियनिक आर्मी थी, नेपोलियन की सेना थी, came to be view everywhere as an invading force के रूप में देखा। ही वाज फाइनली डिफीटेड, और फाइनली हर जगह पर जब वो सेना का अधिग्रहण कर रहा था तो देखा कि 1815 में यूरोप के देशों के साथ रशिया है, फ्रांस है, इन देशों के, अ, फ्रांस का तो खुद शासक था, बेल्जियम है, इन लोगों ने वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को हरा दिया।
और इसको पकड़ के सेंट हेलेना द्वीप में भेज दिया। तो कहते हैं यहाँ इसकी मौत हो गई। मैनी ऑफ his measures, बहुत सारे जो उसके मीजर थे, that carries the revolutionary idea of liberty, इसमें उसके जो क्रांतिकारी विचार थे लिबर्टी के, एंड मॉडर्न लॉज जो थे, आधुनिक कानून जो थे, अदर पार्ट ऑफ यूरोप में भी मीजर किए, देखे गए। And Europe had an impact on people, और इस तरह से पीपल पर इम्पैक्ट पड़ा इसका। After the Napoleon has left, जब नेपोलियन ने छोड़ दिया था, यानी कि नेपोलियन जब फ्रांस का एम्परर नहीं था, उसके बाद रियलाइज किया गया कि जो नेपोलियनी कोड उसने बनाया था, नेपोल ने वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों में उसने रिफॉर्म्स किया, जैसे ट्रांसपोर्टेशन है, टेलीकम्युनिकेशन है, भू सामंती व्यवस्था है, भूदासत्व है, और ये हम देख रहे हैं कि वेट एंड मीजर प्रणाली है, नापतोल प्रणाली, डेसिमल सिस्टम है, और जैसे हर किसी को वो एक आज़ादी फ्रीडम देना चाहता था, इक्वलिटी देना चाहता था, तो कहीं ना कहीं उसके जो मीजर थे वो यूरोप के अन्य देशों के द्वारा भी उसको अपनाए गए थे। आइडिया ऑफ लिबर्टी अगर हम देखें एंड डेमोक्रेटिक राइट्स जो थे were the most important legacy of the French Revolution. They spread from France to the rest of the Europe. During the nineteen century में जहाँ जो फ्यूडल सिस्टम था एबोलाइज किया गया, रोक दिया गया फ्यूडल सिस्टम को। कॉलोनाइज पीपल रिवर्कड, जो कॉलोनाइज पीपल थे उन्होंने रिवर्क किया। Idea of freedom from bondage into the movement to create sovereign nation state की ओर। और टीपू सुल्तान जो था, राजा राम मोहन रॉय जैसे दो एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें इंडिविजुअली रिस्पॉन्स आइडिया, कहीं ना कहीं ये रिवॉल्यूशनरी फ्रांस के आइडिया से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, इंस्पायर थे इन चीज़ों से।